हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग, जय Hind and welcome back to Standup Classes. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के इस क्लास में जो जीके के प्रश्न मैं आप सभी के लिए लेकर के आया हूँ, ये प्रश्न मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आपके एग्जाम में आने ही आने हैं। तो रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे कि प्लीज़ इस क्लास को अंत तक जरूर देखिएगा, एक भी प्रश्न आपसे छूटने नहीं चाहिए, क्योंकि आज के इस क्लास में मैं आप सभी के लिए हंड्रेड प्लस जो है टॉप लेवल के खेलकूद से संबंधित प्रश्न लेकर के आया हूं, जो हर बार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और पूछे जाएंगे। तो चलिए फटाफट इन क्वेश्चंस को देखना शुरू करते हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि मैं इन हंड्रेड प्रश्नों को जो है टोटल तीन पार्ट में कराऊंगा, यानी एक दिन में जो है आपको तीस प्लस प्रश्न कराऊंगा, ताकि आपको दिक्कत ना हो इन प्रश्नों को याद करने के लिए। और यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप जाकर के टेलीग्राम से पीडीएफ ले लीजिएगा। टेलीग्राम पे फॉलो नहीं करते हैं तो जाकर के अभी टेलीग्राम पे at the rate Standup Classes लेकर के फॉलो कर लीजिए। तो चलिए आज के क्लास को शुरू करते हैं, और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाएगा। चलिए क्लास की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे स्पोर्ट्स से संबंधित जो हमारा सबसे पहला प्रश्न दिया हुआ है दोस्तों, वो है कि हॉकी के जादूगर के नाम से कौन जाने जाते हैं। तो यह हमारे लिए बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न है, क्योंकि हर बार हमारे एग्जाम में होता है ये प्रश्न। तो मेजर ध्यानचंद जो है कि हॉकी के जादूगर के नाम से जाने जाते हैं। तो यहाँ पे जो है अब हम लोग दूसरा प्रश्न देख लेते हैं। दूसरा प्रश्न है हमारा, सोलह यार्ड हिट पद किस खेल से संबंधित है? तो सोलह यार्ड हिट पद किस खेल से संबंधित है? याद कर लीजिएगा, हॉकी खेल से संबंधित है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न आपका कम आउट एंड प्ले किसका नारा था? तो ये राष्ट्रमंडल 2010 खेलों के जो है ये नारा था, कम आउट एंड प्ले। ठीक है, राष्ट्रमंडल खेल 2010 का ये नारा था। ठीक है, याद कर लीजिएगा। तो जो राष्ट्रमंडल खेल हुआ था 2010 में, ये उसी का नारा था, कम आउट एंड प्ले। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न आपका, अंजलि भागवत किस खेल से संबंधित है? तो जो अंजलि भागवत हैं वो राइफल शूटिंग से संबंधित है। ठीक है, याद कर लीजिएगा, किस खेल से संबंधित है? राइफल शूटिंग से। ठीक है, अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न आपका, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? तो ये स्थित है आपका लोसाने में। ठीक है, और ये कहाँ पे है? लोसाने, स्विट्जरलैंड में। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न आपका, अल्जलान शाह हॉकी टूर्नामेंट की मेजबानी कौन सा देश करता है? तो अल्जलान शाह हॉकी टूर्नामेंट की मेजबानी कौन सा देश करता है? मलेशिया करता है। ठीक है, अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न है आपका, अप्स स्टेडियम यानी यहाँ पे घुड़दौड़ होता है, ठीक है, जो कि घुड़दौड़ हेतु है, ये कहाँ पे स्थित है? तो अप्स स्टेडियम जो कि घुड़दौड़ हेतु जो है, है आपका, ये कहाँ पे स्थित है? ये आपका इंग्लैंड में स्थित है। तो मेरे साथ साथ में जो है आप भी इन प्रश्नों का जवाब देते हुए चलिए, ताकि आपको पता चल सके कि आप कितने प्रश्नों का जवाब जो है सही सही दे पा रहे हैं, कितने प्रश्न आपको बिल्कुल सही सही पता है। ठीक है, और इसका पीडीएफ चाहिए तो जैसा मैंने आप सभी से कहा था कि जो है जाकर के टेलीग्राम पे ले लीजिएगा, लेकिन एक एक प्रश्न जो भी मैं बता रहा हूँ प्लीज़ याद जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि एक एक प्रश्न आपके एग्जाम के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। इसमें से कोई भी प्रश्न आपके एग्जाम में आ सकता है, क्योंकि ऑलमोस्ट क्वेश्चन हमेशा जो है आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं यहाँ से। अगला प्रश्न है आपका, अमेरिका कप किस खेल से संबंधित है? तो अमेरिका कप जो है किस खेल से संबंधित है? बास्केटबॉल से। अगला प्रश्न है, अलका तोमर किस खेल स्पर्धा से संबंध है? तो अलका तोमर का जो है किस खेल स्पर्धा से संबंध है? कुश्ती से। ठीक है, कुश्ती से आधार पर। अगला प्रश्न है आपका, आधुनिक ओलंपिक खेलों का जनक किसे कहा जाता है? तो आधुनिक ओलंपिक खेलों का जनक किसे कहा जाता है? पियरे डी कुबर्तिन को, ठीक है। तो आधुनिक ओलंपिक खेलों का जनक किसे कहा जाता है? याद कर लीजिएगा, पियरे डी कुबर्तिन को। अगला प्रश्न है, आधुनिक ओलंपिक खेलों का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था? तो आरंभ जो आधुनिक आपका जो है ओलंपिक खेल है उनका प्रारंभ जो है किस वर्ष हुआ था? अट्ठारह सौ छियानवे ईस्वी में, ठीक है, याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है आपका, जो ओलंपिक खेल है, ठीक है, किसने जो है प्रारंभ किया था? तो पियरे डी कुबर्तिन ने किया था, याद कर लीजिएगा, ठीक है। किसने किया था आधुनिक ओलंपिक खेलों का जो है प्रारंभ? पियरे डी कुबर्तिन ने। अगला प्रश्न है आपका, आयरन शब्द किस खेल से संबंधित है? तो जो आपका आयरन शब्द है ना वो गोल्फ खेल से संबंधित है। किस, किस खेल से संबंधित है? गोल्फ से। अगला प्रश्न है आपका, आसफा पावेल किस खेल स्पर्धा से संबंधित है? तो जो आपका आसफा पावेल है वो एथलेटिक्स यानी जो है दौड़ से संबंधित है, ठीक है, सौ मीटर दौड़ से। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न है आपका, इंटरनेशनल वॉलीबॉल एसोसिएशन आईवीए कब अस्तित्व में आया? तो इंटरनेशनल वॉलीबॉल एसोसिएशन जो है, जिसको हम लोग आईवीए बोलते हैं, ठीक है, वो अस्तित्व में कब आया? तो एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है, याद कर लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न आपका, इंदिरा गांधी कप किस खेल से संबंधित है? तो इंदिरा गांधी कप किस खेल से संबंधित है? एक बार नहीं, लगभग दस बार से ऊपर आपके जो है एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, Navy S S R W M R और एयरफोर्स एक्स वाई ग्रुप में, ठीक है। तो इंदिरा गांधी कप जो है किस खेल से संबंधित है? मुक्केबाजी से। अगला प्रश्न आपका, इन ऑफ शब्द जो है किस खेल से संबंधित है? तो जो इन ऑफ शब्द है ये आपका बिलियर्ड्स खेल से संबंधित है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, इवेटा वेंसोवा किस देश के जो है प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी हैं? तो इवेटा वेंसोवा किस देश के प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी हैं? चेक गणराज्य के, ठीक है, याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है आपका, ईरानी ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो ईरानी ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? क्रिकेट से, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, उधम सिंह किस खेल से संबंधित संबंधित है? तो जो उधम सिंह है वो हॉकी से संबंधित है, ठीक है। अगला प्रश्न है, ए शॉर्ट एंड हिस्ट्री के लेखक कौन है? ए शॉर्ट एंड हिस्ट्री के लेखक कौन है? अभिवन बिंद्रा है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न है, एशियाई खेल का नामकरण किसने किया था? तो जवाहरलाल नेहरू ने जो है एशियाई खेलों का नामकरण किया था। चलिए अगला प्रश्न आपका, एस किस खेल से संबंधित शब्द है? तो एस किस खेल से संबंधित शब्द है? लॉन टेनिस से संबंधित शब्द है एस, ठीक है, याद कर लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो यहाँ पे हमारा अगला प्रश्न है, ओलंपिक में भारतीय हॉकी का प्रथम प्रवेश कब हुआ था? तो ओलंपिक में जो है भारतीय हॉकी का प्रथम प्रवेश कब हुआ था? 1920 ईस्वी में, ठीक है। तो ओलंपिक में जो है भारतीयों ने पहली बार जो है हॉकी खेला था, ठीक है। तो भारतीय हॉकी का जो है प्रथम प्रवेश ओलंपिक में कब हुआ था? 1920 ईस्वी में। अगला प्रश्न है आपका, ओलंपिक के आदर्श उद्देश्य वाक्य के रचयिता कौन है? ठीक है, तो ओलंपिक के जो आदर्श उद्देश्य वाक्य हैं उसके रचयिता कौन है? फादर डिडोन है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। तो अगला प्रश्न है आपका, ओलंपिक के व्यक्तिगत स्पर्धा में रजत पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन है?
तो ओलंपिक के व्यक्तिगत स्पर्धा में रजत पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन है? राज्यवर्धन सिंह राठौर, ठीक है, याद कर लीजिएगा। तो एक बार फिर प्रश्न देख लीजिए, बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के लिए। ओलंपिक के व्यक्तिगत स्पर्धा में रजत पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन है? राज्यवर्धन सिंह राठौर। अगला प्रश्न है, ओलंपिक खेल किसने जो है वर्षों के अंतराल में आयोजित किए जाते हैं? तो ओलंपिक खेल कितने वर्षों के अंतराल में आयोजित किए जाते हैं? हर हर पांचवें वर्ष, ठीक है, यानी चार वर्ष के अंतराल पर जो है आयोजित किया जाता है आपका ओलंपिक खेल, ठीक है। तो ओलंपिक खेल जो है हर चार वर्ष के अंतराल में आयोजित किया जाता है, यानी हर पांचवें वर्ष, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका, ओलंपिक खेल में भारत ने हॉकी का स्वर्ण पदक अंतिम बार कब जीता था? तो ओलंपिक खेल में भारत ने हॉकी का स्वर्ण पदक जो है अंतिम बार कब जीता था? 1980 ईस्वी में। उसके बाद अगला प्रश्न है, ओलंपिक खेलों का प्रारंभ कब हुआ था? तो सात सौ छिहत्तर ईस्वी पूर्व जो है ओलंपिक खेलों का प्रारंभ हुआ था, याद कर लीजिएगा। अगला और अपना लास्ट प्रश्न, जैसा कि मैंने आप सभी से कहा था कि एक क्लास में मैं आपको थर्टी क्वेश्चंस कराऊंगा, ठीक है, और ये क्लास जो कि हंड्रेड प्लस जो है क्वेश्चंस मेरे पास अवेलेबल हैं खेलकूद से संबंधित, जो कि आपके एग्जाम के लिए बेहद और बेहद महत्वपूर्ण है। तो ये हमारा लास्ट प्रश्न है, बाकी के जो आपके साठ प्रश्न या सत्तर प्रश्न बचते हैं वो बाकी के दो पार्ट में मैं करा दूंगा। तो लास्ट प्रश्न क्या है देख लीजिए, ओलंपिक खेलों में स्विमिंग पूल में कुल कितने लेन होते हैं, ठीक है। तो ओलंपिक खेलों में जो है स्विमिंग पूल में कितनी लेन होती हैं? आठ लेन होती हैं, ठीक है, याद कर लीजिएगा। तो बाकी आज के क्लास में इतना ही। जैसा कि आप सभी ने वादा किया था कि वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक जरूर करेंगे, सो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। आज के इस वीडियो का जो लाइक का टारगेट है वो 500 है, सो प्लीज़ मुझे पता है कि आप लोग इस टारगेट को पूरा कर देंगे वीडियो को लाइक करके। और बाकी चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और फिर एक बार कहता हूँ कि जा करके इसका पीडीएफ आप टेलीग्राम पर ले लीजिएगा और वहाँ पर मैं अभी अपलोड कर दूंगा। और सभी क्वेश्चंस को एक बार दोहरा तेरा करके याद कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से हंड्रेड परसेंट मैं कह सकता हूँ दो से तीन क्वेश्चन आप आपके एग्जाम के लिए फिक्स हैं। बाकी फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और कैसा लगा आज के वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद।